Namaskar दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Sagar यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अभिषेक सागर और आज मैं आपके सामने पेश हूं आज की सुर्खियों को लेकर जो टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई हैं। और आज हम बात करेंगे पहले पहली News के बारे में जो कि गूगल मैप की तरफ से आ रही है। वहां पर पार्किंग Difficulty का एक जो फीचर था गूगल मैप ने इंट्रोड्यूस किया था, जिससे क्या होता था कि अगर किसी जगह पे आप पार्क करने वाले हो गाड़ी तो वो आपको बता देगा कि यहाँ पर आपको पार्क करने में कितनी Difficulty हो सकती है। ये जो फीचर था ये पहले जल्दी से इंट्रोड्यूस कराया और जल्दी से वापस भी ले लिया गूगल ने। अमेरिका की कुछ जगहों पर ही अभी अवेलेबल है, हर जगह अभी अवेलेबल नहीं है। roll out कर लिया गूगल ने, वापस ले लिया। इसमें कुछ कमी आ रही थी तो सुधार करके गूगल इसको फिर से लाएगा। दूसरी खबर आ रही है जीमेल की तरफ से कि जीमेल ने जो डॉट जे एस अटैचमेंट जो होती है वो जो आप नहीं भेज सकते हो उसने वो बैन कर दी है, बंद कर दी है, ब्लॉक कर दी है, आप कुछ भी कह सकते हो। पहले क्या है कि बैट फाइल जो बैच फाइल्स होती हैं, जो ई एक्स सी जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो आप गूगल में अटैचमेंट लगा के जीमेल से नहीं भेज सकते हो, लेकिन जावास्क्रिप्ट आप भेज सकते थे। लेकिन अब आप जावास्क्रिप्ट भी नहीं भेज सकते हो क्योंकि कहीं ना कहीं लोग इसका गलत फ़ायदा उठा सकते हैं। आपको पता है जावास्क्रिप्ट में ऐसे कोड एम्बेड करके भेजे जा सकते हैं जिससे किसी का अकाउंट हैक हो सकता है, उसका ब्राउज़र जो है वो बहुत अजीब तरीके से बिहेव कर सकता है। तो इसमें काफ़ी रिस्क है, इसलिए जीमेल ने जावास्क्रिप्ट फाइल को भी भेजना आप बंद कर दिया, आप नहीं भेज सकते हैं जीमेल से जावास्क्रिप्ट की फाइल। तो जितने भी लोग हैकिंग वैकिंग करने वाले हैं सब, अब तो उनका तो एक हैक खत्म हो गया ना। <laughs> ओके, तो अगली खबर आ रही है व्हाट्सएप की तरफ से कि अब व्हाट्सएप एक बहुत जल्दी ही ऐसा फीचर लॉन्च करने वाला है जिसमें आप अपनी लाइव लोकेशन शेयर कर सकते हैं। यह अभी जो बीटा वर्जन आया उसका एक किसी ने देखा, जो रूमर्स आप कह सकते हो कि वहां पर ऐसा फीचर देखा गया कि आप अगर कहीं पर हैं तो आप अपनी लाइव लोकेशन शेयर कर सकते हो अपने फ्रेंड के साथ जो आपके व्हाट्सएप में जुड़ा हुआ है। तो ऐसे केस में ये बहुत अच्छी चीज़ हो सकती है लड़कियों के लिए, उनकी सेफ्टी के लिए, क्योंकि कभी भी वो डेंजर में होंगी तो अपनी लोकेशन अपने भाई के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ शेयर कर सकती हैं एग्जैक्ट कि इस वक्त वो कहाँ हैं, ताकि उनको जल्दी से जल्दी मदद भेजी जा सके। I think ये बहुत ही अच्छा फीचर है और बहुत ही जल्दी व्हाट्सएप में ये आना चाहिए। अगली News आ रही है <laughs> एयरसेल की तरफ से कि सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने एयरसेल को कह दिया है कि अगर जो 2G घोटाले में एक कंपनी, टेलीकॉम कंपनी शामिल थी Maxis नाम की, तो उसके जो हेड हैं वो अब अगर कोर्ट के सामने पेश नहीं होंगे तो सुप्रीम कोर्ट एयरसेल को India में बिजनेस करने नहीं देगी और एयरसेल को बंद करके अपनी पेटी घर में ही बैठना पड़ेगा। <laughs> मतलब अगर Maxis कंपनी ने अगर वो रिप्रेजेंट नहीं हुए आगे, मतलब आप कह सकते हो जब किसी के ऊपर केस होता है ना यार, तो कोर्ट में आना ही पड़ता है उनको। तो यहाँ पर वो जो Maxis है और जो टी आनंद कृष्णा है, जो सब इन्वॉल्व हैं 2g scam में, तो वो कोर्ट में नहीं आ रहे हैं। तो अब जब तक वो कोर्ट में नहीं आएंगे, क्योंकि वो मलेशिया से हैं तो वहाँ पर काफ़ी नहीं चल पाता है। तो मलेशिया से जब तक वो कोर्ट के सामने नहीं आएंगे, एयरसेल को बंद होना पड़ सकता है इस मामले में। अगर वो नहीं आएंगे तो जो सुप्रीम कोर्ट है वो एयरसेल को बंद करा देगी। अगली न्यूज़ आ रही है गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई की तरफ से। अभी आपने हाल फिलहाल में देखा होगा कि जो ट्रंप, अभी डोनाल्ड ट्रंप हैं जो अमेरिका के, हमने काफ़ी, मेरे को बोलने की ज़रूरत नहीं है वो कौन है, तो उन्होंने क्या कहा है कि अमेरिका में जो इमिग्रेशन है, मुस्लिम कंट्रीज से जो लोग आते हैं उनको वो बंद करना चाहते हैं। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि दूसरी कंट्रीज से जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वहाँ से लोग यहाँ पर आके नहीं इमिग्रेट कर सकते, नहीं रह सकते, ठीक है, परमानेंट रेजिडेंट नहीं हो सकते, आप यहाँ नहीं रह सकते। तो ऐसा तो बहुत ख़राब बात है ना। फिर गूगल में भी जितने एम्प्लॉयज़ हैं उनमें कई सारे एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं जो मुस्लिम कंट्रीज़ से आते हैं, जो मुस्लिम हैं। ऐसे केस में गूगल हो गया और बाकी जितनी भी कंपनीज़ हैं, टेक कंपनीज़ हैं, तो उनको तो बहुत नुकसान होगा। तो सुंदर पिचाई ने इस पर बहुत अफसोस जताया है और जितनी भी बड़ी-बड़ी जो टेक कंपनीज़ हैं उन सब में आप देख लो तो मुस्लिम कंट्रीज़ से काफ़ी लोग आकर काम करते हैं। ऐसे में वो लोग नहीं आ पाएंगे, नहीं रह पाएंगे अमेरिका में, तो कंपनीज़ को बहुत लॉस झेलना पड़ेगा। इसलिए जितनी भी टेक कंपनीज़ हैं, जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनीज़ हैं, ये प्रोटेस्ट कर रही हैं इनके बयान के ऊपर कि ऐसा नहीं होना चाहिए, अमेरिका में मुस्लिम कंट्रीज़ से लोग आकर रहने चाहिए। अब अ, कहीं ना कहीं जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, अभी एक घंटे पहले भी ऐसी एक न्यूज़ मैंने देखी है कि वो लोग काफ़ी मतलब प्रोटेस्ट चल रहा है इसके ऊपर, और जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने शायद अब वो माफ़ी भी मांग लेंगे। कभी उन्होंने अभी थोड़ा फेर बदल किया, मतलब मेरा ये कहने का मतलब नहीं था, ये नहीं था, अभी वो अपनी बातों की सफाई दे रहे हैं। तो देखते हैं इसके ऊपर क्या होता है, लेकिन मुझे लगता है कि ऐसे रोक नहीं लगानी चाहिए। आ, हमें पता है कि हमारी कंट्री से भी और बहुत सारी मुस्लिम कंट्रीज से बहुत ही टैलेंटेड लोग जाते हैं जो गूगल में काम करते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनीज में काम करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट में काम करते हैं, और अमेरिका में बहुत बड़े-बड़े डॉक्टर्स भी हैं। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। दोस्तों यही थी आज की जो सुर्खियाँ आप कह सकते हैं, जो मेन जो हेडिंग आप हेडलाइंस जिन्हें कहते हो, मेन खबरें थी वो आज की यही थी। आ, मुझे पक्का विश्वास है कि आपको ये पसंद आई होगी। ज़्यादा न्यूज़ नहीं है आज, ऐसे रोज़ रोज़ इतना कुछ घटित नहीं होता है, फिर भी जितनी भी न्यूज़ थी मैंने आपको दे दी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। अगर बेल आइकॉन नहीं दबाए तो बेल आइकॉन दबाएं। मैं आप मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.